नमस्कार, आप सभी का पुनः स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज हम पढ़ रहे हैं कक्षा छः की हिंदी की पाठ्यपुस्तक वसंत भाग एक का छठा पाठ, पार नज़र के। यह एक कहानी है और जयंत विष्णु नार्लिकर द्वारा लिखी गई है। प्रस्तुत कहानी में मंगल ग्रह पे जीवन होने की संभावना व्यक्त की गई है। तो आइए पाठ के माध्यम से इसे समझते हैं। वह एक सुरंगनुमा रास्ता था। सुरंग किसे कहते हैं? ज़मीन के को काट कर बीचों बीच बनाया गया रास्ता सुरंगनुमा रास्ता कहलाता है। आम आदमी के लिए इस रास्ते से होते हुए जाने की मनाही थी, यानी कि आम आदमी उस रास्ते से नहीं जा सकता था। लेकिन छोटू ने एक दिन अपने पापा का सिक्योरिटी पास लिया और जा पहुँचा सुरंग में। फिर क्या हुआ? अर्थात आम आदमी के लिए वहाँ जाना मना था, लेकिन कुछ लोगों को, कुछ ऑफिशियल लोगों को उस रास्ते से जाने की छूट थी, लेकिन उसके लिए उनके पास में एक सिक्योरिटी पास होता था। तो छोटू को भी काफ़ी जिज्ञासा थी कि वो उस रास्ते से जाए, इसके लिए उसने अपने पापा का सिक्योरिटी पास, जिसके माध्यम से वह उस रास्ते में जा सकता था, उसको ले लिया और उस सुरंग में जा पहुँचा। तो इस कहानी में हम पढ़ेंगे कि फिर क्या हुआ। छोटू, कितनी बार कहा है तुमसे कि उस तरफ़ मत जाया करो। ये शायद उसकी माँ ने उससे कहा, फिर पापा क्यों जाते हैं उस तरफ़ रोज रोज? छोटू ने कहा, पापा को काम पर जाना होता है, माँ ने उत्तर दिया। रोज़ाना यही वार्तालाप हुआ करता था छोटू की माँ और छोटू के बीच। उस तरफ़ एक सुरंगनुमा रास्ता था और छोटू के पापा इसी सुरंग से होते हुए काम पर जाया करते थे। आम आदमी के लिए इस रास्ते पर जाने की मनाही थी, यानी कि आम आदमी को यहाँ जाना मना था। चंद चुनिंदा लोग ही इस सुरंगनुमा रास्ते का इस्तेमाल कर सकते थे। चुनिंदा मतलब चुने हुए कुछ लोग ही इस रास्ते का इस्तेमाल कर सकते थे और छोटू के पापा इन्हीं चुनिंदा लोगों में से एक थे। आज छुट्टी थी और छोटू के पापा घर पर ही आराम फरमा रहे थे, अर्थात आराम कर रहे थे। नज़र बचाकर चोरी छिपे छोटू ने पापा का सिक्योरिटी पास हथिया लिया। हथिया लेना मतलब अपने हाथ में ले लेना, और चल दिया सुरंग की तरफ़। वैसे तो उनकी पूरी कॉलोनी ही ज़मीन के नीचे बसी थी, अर्थात वहाँ सब लोग ज़मीन के नीचे रहते थे। यह जो सुरंगनुमा रास्ता था, अंदर दिए जल रहे थे और प्रवेश करने से पहले एक बंद दरवाजे का सामना करना पड़ता था। यानी कि जो सुरंग थी वहाँ उस रास्ते में अंदर दिए जल रहे होते थे और वहाँ घुसने के लिए, प्रवेश करने के लिए एक बंद दरवाज़ा था। उस रास्ते में घुसने के लिए से पहले एक बंद दरवाज़ा था जहाँ से होकर गुजरना था। दरवाजे में एक खांचा बना हुआ था। छोटू ने खांचे में कार्ड डाला, तुरंत दरवाज़ा खुल गया। यानी कि उस दरवाजे को खोलने के लिए सिक्योरिटी कार्ड जो होता है उसको खांचे में डालना होता था और वो डालने के बाद दरवाज़ा खुलता था और अन्य तरह से वो दरवाज़ा नहीं खुलता था। तो पापा छोटू अपने पापा का सिक्योरिटी कार्ड लेकर आया था। उस कार्ड को उसने खांचे में डाला और कार्ड को खांचे में डालने से जो दरवाज़ा था वह खुल गया। छोटू ने सुरंग में प्रवेश किया। अंदर वाले खांचे में सिक्योरिटी पास आ पहुँचा था। उसे उठा लिया। कार्ड उठाते ही दरवाज़ा बंद हुआ। छोटू ने चारों तरफ़ नज़र दौड़ाई। सुरंगनुमा वह रास्ता ऊपर की तरफ़ जाता था। जैसा कि हमने पहले कहानी में पढ़ा कि ये जो छोटू की कॉलोनी है, वो ज़मीन के अंदर बसी हुई थी तो वो जो रास्ता था, वो कहाँ जाता था? ज़मीन के ऊपर जाता था। यानी ज़मीन के ऊपर का सफ़र कर आने का मौका मिल गया था। उस रास्ते में जाने के बाद छोटू को ज़मीन के ऊपर जाने का रास्ता मिल गया था। मगर कहाँ? मौका हाथ लगते ही फिसल गया। सुरंग में जगह जगह लगाए निरीक्षक यंत्रों की जानकारी छोटू को नहीं थी। यानी कि रास्ते में सुरंग के जो रास्ता था, वहाँ पर निरीक्षक यंत्र लगे हुए थे। और इसके बारे में छोटू को पता नहीं था। छोटू को केवल इतना पता था कि पिताजी खांचे में उस कार्ड को डालते हैं जिससे दरवाज़ा खुलता है और वो यहाँ से बाहर जा सकते हैं। उसके बाद क्या होता है, इस बात की जानकारी उसे नहीं थी। और वह मौका जो उसे लग रहा था कि उसे उस सुरंग के रास्ते ज़मीन के ऊपर ले जाएगा, वह मौका उसके हाथ से फिसल गया। मगर छोटू के प्रवेश करते ही पहले निरीक्षक यंत्र ने संदेहास्पद स्थिति दर्शाने वाली हरकत हुई। इतने छोटे कद का व्यक्ति सुरंग में कैसे आया? दूसरे निरीक्षक यंत्र ने तुरंत छोटू की तस्वीर खींच ली। किसी एक नियंत्रण केंद्र में इस तस्वीर की जाँच की गई और खतरे की सूचना दे दी गई। यानी कि वहाँ जो सिक्योरिटी थी वो बहुत ही उम्दा थी। उन्होंने तुरंत ही यह भांप लिया कि सुरंग के भीतर जिस व्यक्ति ने प्रवेश किया है उसका कद छोटा है। उसके बाद तुरंत उसकी तस्वीर ले ली गई और तुरंत ही उस तस्वीर की जाँच करके खतरे की सूचना दे दी गई। इन सारी गतिविधियों से अनजान छोटू आगे बढ़ रहा था। ये सब कुछ हो रहा था, लेकिन छोटू को इस बारे में कुछ पता नहीं था कि उसके बारे में निरीक्षकों को पता चल चुका है या उसकी फ़ोटो ले ली गई है, केंद्र को सूचना मिल गई है, ये सब चीज़ें उसे पता नहीं थी और वो आगे बढ़े जा रहा था। तभी जाने कहाँ से सिपाही दौड़े चढ़े आए, छोटू को पकड़कर वापस घर छोड़ आए। घर पर माँ छोटू का इंतज़ार कर रही थी। बस अब छोटू की खैरियत न थी, अर्थात अब उसे मम्मी पापा से डांट मिलने वाली थी। छोटू के पापा न होते तो छोटू का बचना मुश्किल था, अर्थात माँ उसे डांटे जा रही थी, लेकिन पिताजी ने उन्हें बचा लिया। छोड़ो भी, मैं इसे समझा दूँगा सब, फिर वह ऐसी गलती कभी नहीं करेगा। पापा ने छोटू को बचा लिया। बोले, छोटू मैं जहाँ काम करता हूँ ना, वह क्षेत्र जमीन से ऊपर है, आम आदमी वहाँ नहीं जा सकता क्योंकि वहाँ के माहौल में जी ही नहीं सकता। इस तरह से छोटू के पिता ने छोटू को समझाना शुरू किया। तो फिर आप कैसे जाते हैं वहाँ? छोटू का सवाल लाजमी था। यानी कि जो छोटू है उसके मन में जिज्ञासा थी कि अगर पिताजी उससे कह रहे हैं कि उस माहौल में जिया नहीं जा सकता है तो फिर उसके पिताजी वहाँ कैसे जाते हैं, यह सवाल उसके मस्तिष्क में आया। मैं वहाँ एक खास किस्म का स्पेस सूट पहनकर जाता हूँ। इस स्पेस सूट से मुझे ऑक्सीजन मिलता है जिससे मैं सांस ले सकता हूँ। इसी स्पेस सूट की वजह से बाहर की ठंड से मैं अपने आप को बचा सकता हूँ। खास किस्म के जूतों की वजह से ज़मीन के ऊपर मेरा चलना मुमकिन होता है। ज़मीन के ऊपर चलने फिरने के लिए हमें एक विशेष प्रकार का प्रशिक्षण दिया जाता है। इस प्रकार छोटू के पिता ने उसे समझाया कि वहाँ पर बिना स्पेस सूट के, जिसमें ऑक्सीजन लगा हुआ हो, और बिना खास किस्म के जूते के और वहाँ पे रहना या सरवाइव करना मुश्किल है, और उससे पहले वहाँ पर जाने के लिए प्रशिक्षण की भी आवश्यकता होती है। छोटू सुन रहा था। पापा आगे बताने लगे, एक समय था जब अपने मंगल ग्रह पर सभी लोग जमीन के ऊपर रहते थे, बगैर किसी तरह के यंत्रों की मदद के, बगैर किसी खास किस्म की पोशाक के। हमारे पुरखे जमीन के ऊपर रहा करते थे, लेकिन धीरे-धीरे वातावरण में परिवर्तन होने लगा। कई तरह के जीव धरती पर रहा करते थे, एक के बाद एक सब मरने लगे। इस परिवर्तन की जड़ में था सूरज में हुआ परिवर्तन।
सूरज से हमें रोशनी मिलती है, उष्णता मिलती है। उष्णता का अर्थ होता है गर्मी। इन्हीं तत्वों से जीवन का पोषण होता है। सूरज में परिवर्तन होते ही यहाँ का प्राकृतिक संतुलन बिगड़ गया। प्रकृति के बदले हुए रूप का सामना करने में यहाँ के पशु पक्षी, पेड़ पौधे, अन्य जीव अक्षम साबित हुए, असमर्थ साबित हुए। केवल हमारे पूर्वजों ने इस इस स्थिति का सामना किया। तो उन्होंने पूर्व की सारी कहानी बताई कि इस मंगल ग्रह में भी पहले से सामान्य जीवन हुआ करता था, जहाँ किसी स्पेस सूट की या ऑक्सीजन सिलेंडर की या विशेष प्रकार के जूतों की इस तरह की कोई आवश्यकता नहीं थी। धरती के ऊपर या सतह के ऊपर सभी आराम से जीवन या सामान्यतया जीवन निर्वाह करते थे। लेकिन प्रकृति के अंदर जो परिवर्तन हुआ उसके कारण धीरे धीरे सब जीव क्या होने लगे, धीरे धीरे समाप्त होने लगे, लुप्त होने लगे और उनके जो पूर्वज थे वही उस स्थिति का सामना कर पाए और जी पाए और उन्होंने अपने लिए धरती के नीचे एक आर्टिफिशियल एटमॉस्फेयर बनाया जहां अब वे रह रहे हैं। अपने तकनीकी ज्ञान के आधार पर हमने ज़मीन के नीचे अपना घर बना लिया। ज़मीन के ऊपर लगे विभिन्न यंत्रों के सहारे हम सूर्य की शक्ति, सूर्य की रोशनी और गर्मी का इस्तेमाल करते आ रहे हैं। अर्थात पृथ्वी के, सॉरी, धरती के जो सतह के ऊपर जो सूर्य की गर्मी मिलती थी उसको यंत्रों के सहारे खींचकर उस भूमि के अंदर बने हुए अपने उस कॉलोनी में वो ले आते थे और उनका प्रयोग कर रहे थे। उन्हीं यंत्रों के सहारे हम यहाँ ज़मीन के नीचे जी रहे हैं। यंत्र सुचारू रूप से चलते रहे, इसके लिए बड़ी सतर्कता बरतनी पड़ती है, क्योंकि एक कृत्रिम माहौल में अगर हम रह रहे हैं तो उस कृत्रिम माहौल में सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि हम जिन उपकरणों पे निर्भर हैं वो उपकरण उत्तम रूप से कार्य करें। अगर उन उपकरणों ने कार्य करना बंद कर दिया तो फिर जीवन बहुत मुश्किल हो जाएगा। जबकि अगर हम प्राकृतिक माहौल में रहते हैं तो हमें किसी उपकरण पे निर्भर नहीं रहना पड़ता है। तो इसीलिए छोटू के पिताजी उसे समझा रहे हैं कि हमें यहाँ जीने के लिए उन उपकरणों को सही रखना बहुत ज़रूरी होता है और इसके लिए उन्हें सतर्कता बरतनी पड़ती है। मुझ जैसे कुछ चुनिंदा लोग इन्हीं यंत्रों का ध्यान रखते हैं। और अब छोटू के पिताजी ने अपनी कार्य कि वो क्या करते हैं ऊपर, ये छोटू के सामने रखा। बड़ा हो जाऊंगा तो मैं भी यही काम करूंगा, छोटू ने अपनी मनसा जाहिर की। यानी कि अब छोटू को भी यह इच्छा हो रही है कि वह भी अपने पिता के साथ इस कार्य में पिता की तरह कार्य करे। बिल्कुल, मगर उसके लिए खूब पढ़ना होगा, माँ और पापा की बात सुननी होगी, माँ ने कहा। दूसरे दिन छोटू के पापा काम पर चले गए। देखा तो कंट्रोल रूम का वातावरण बदला बदला सा था।
शिफ्ट खत्म कर घर जा रहे स्टाफ के प्रमुख ने टीवी स्क्रीन की तरफ़ इशारा किया। यानी कि स्टाफ के जो हेड थे, जो प्रमुख थे, वो उनकी शिफ्ट ख़त्म हो गई थी। शिफ्ट वाइज काम होता था तो उनकी शिफ्ट ख़त्म हो रही थी और वो घर की ओर जा रहे थे तो अचानक से उन्होंने स्क्रीन की तरफ़ इशारा किया। स्क्रीन पर एक बिंदु झलक रहा था, यानी कि एक छोटा सा बिंदु दिखाई दे रहा था। वह बताने लगा, यह कोई आसमान का तारा नहीं है, क्योंकि कंप्यूटर से पता चल रहा है कि यह अपनी जगह अडिग नहीं रहा है। यानी कि जो तारा है वो स्थिर दिखाई देता है अपनी जगह पे, लेकिन यह अपनी जगह से इधर उधर नज़र आ रहा है। पिछले कुछ घंटों के दौरान इसने अपनी जगह बदली है। कंप्यूटर के अनुसार यह हमारी धरती की तरफ़ बढ़ता चला आ रहा है। यह जानकारी दी गई। अंतरिक्ष यान तो नहीं है, छोटू के पापा ने अपना संदेह प्रकट किया। क्या यह अंतरिक्ष यान तो नहीं है? संदेह हमें भी है, पर आप इस पर बराबर ध्यान रखिएगा, उस प्रमुख ने कहा। छोटू की पापा सोच में डूब गए। क्या सचमुच अंतरिक्ष यान होगा? कहाँ से आ रहा होगा? सौरमंडल में हमारी धरती के अलावा कौन से ग्रह पर जीवों का अस्तित्व होगा? कैसे हो सकता है? अगर होगा भी तो क्या इतनी प्रगति कर चुका होगा कि अंतरिक्ष यान छोड़ सके? क्योंकि उस ग्रह के निवासियों को इस बारे में पता नहीं था कि अन्य ग्रहों पर भी जीवन है और वहाँ के लोग इतनी प्रगति कर चुके हैं कि वह अंतरिक्ष यान बनाकर अन्य ग्रहों पर जीवन की संभावना ढूंढ रहे हैं। तो इस तरह के कई सारे प्रश्न छोटू के पिता के मस्तिष्क में आ रहे थे। वैसे तो हमारे पूर्वजों ने भी अंतरिक्ष यानों उपग्रहों का प्रयोग किया था, मगर अब हमारे लिए यह असंभव है। उसके लिए पर्याप्त मात्रा में ऊर्जा हो तो। काश इस नए मेहमान को नज़दीक से देखा जा सकता। उनके मन में इच्छा ज़ाहिर हो रही है। हाँ, अगर वह इसी तरफ़ आ रहा होगा तब तो यह संभव हो सकेगा। देखें। अब अंतरिक्ष यान से एक यांत्रिक हाथ बाहर निकला, यानी कि वो हाथ क्या था, उसी यंत्र का था। हर पल उसकी लंबाई बढ़ती ही जा रही थी, यानी कि वो बड़ा होता जा रहा था। छोटू के पापा ने अवलोकन जारी रखा। अवलोकन मतलब ध्यान से, गौर से देखना। कॉलोनी की प्रबंध समिति की सभा बुलाई गई थी। अध्यक्ष भाषण दे रहे थे। हाल ही में मिली जानकारी से पता चलता है कि दो अंतरिक्षयान हमारे मंगल ग्रह की तरफ़ बढ़ते चले आ रहे हैं। इनमें से एक अंतरिक्षयान हमारे गिर्द चक्कर काट रहा है। कंप्यूटर के अनुसार ये अंतरिक्षयान नज़दीक के ही किसी ग्रह से छोड़े गए हैं। ऐसी हालत में हमें क्या करना चाहिए, इसकी कोई सुनिश्चित योजना बनानी जरूरी है।
नंबर एक, आपका क्या ख्याल है? तो अध्यक्ष ने भाषण देकर पूरी जानकारी दी कि स्थिति यह है और सभी से उनके विचार पूछे। तो सबसे पहले उन्होंने नंबर एक से पूछा कि आपका क्या ख्याल है। कॉलोनी की सुरक्षा की पूरी ज़िम्मेदारी नंबर एक पर थी। उन्होंने कुछ कागज़ समेटते हुए बोलना आरंभ किया। इन दोनों अंतरिक्ष यानों को जलाकर खाक कर देने की क्षमता हम लोग रखते हैं, मगर इससे हमें कोई जानकारी हासिल नहीं हो सकेगी। अगर हम इसके बारे में जानकारी हासिल करनी है तो इसको जलाकर खाक करने से हमें कोई जानकारी नहीं मिलेगी। अंतरिक्ष यान बेकार कर ज़मीन पर उतरने पर मजबूर कर देने वाले यंत्र हमारे पास नहीं हैं। हालाँकि अगर ये अंतरिक्ष यान खुद ब खुद ज़मीन पर उतरते हैं तो उन्हें बेकार कर देने की क्षमता हम में अवश्य है। यानी कि वो अपनी तकनीक के बारे में बता रहे हैं कि हम इसको जलाकर खाक तो कर सकते हैं, लेकिन उससे हमें कोई जानकारी नहीं मिलेगी। और अंतरिक्ष यान को अंतरिक्ष में खराब कर देना यानी कि बेकार कर देना, ये हमारे पास ऐसे यंत्र नहीं है। लेकिन अगर अंतरिक्ष यान ज़मीन पर आ जाता है तो वो उसको बे, बेकार कर सकते हैं। मेरी जानकारी के अनुसार इन अंतरिक्ष यानों में सिर्फ यंत्र है, किसी तरह के जीव इनमें सवार नहीं है। तो उन्होंने इतनी जानकारी प्राप्त कर ली थी कि उसमें कोई भी जीव या मनुष्य नहीं है। नंबर एक की बात सही लगती है। नंबर दो एक वैज्ञानिक थे, वो बोले, हालाँकि यंत्रों को बेकार कर देने में भी खतरा है, इनके बेकार होते ही दूसरे ग्रह के लोग हमारे बारे में जान जाएँगे, इसलिए मेरी राह में राय में हमें सिर्फ अवलोकन करते रहना चाहिए। ये नंबर दो वैज्ञानिक ने कहा कि अगर वो ये अंतरिक्ष यान को खराब करते हैं तो फिर जिस ग्रह के लोगों ने या वैज्ञानिकों ने इस अंतरिक्ष यान को भेजा है उनको पता चल जाएगा कि मंगल ग्रह में कुछ लोग रहते हैं, चाहे वो भूमि के नीचे की सतह में रहते हों, तो उनके होने का या उनके अस्तित्व के बारे में उनको पता चल जाएगा। इसलिए उन्होंने सुझाव दिया कि हमें सिर्फ देखते ही रहना चाहिए, अवलोकन ही करना चाहिए, जहाँ तक हो सके हमें अपने अस्तित्व को छिपा ही रहना चाहिए, अर्थात उनका अस्तित्व या उनका होना दूसरों के सामने नहीं आना चाहिए, क्योंकि हो सकता है जिन लोगों ने अंतरिक्ष यान भेजे हैं वे कल इससे भी बड़े सक्षम अंतरिक्ष यान भेजें। हमें यहाँ का प्रबंध कुछ इस तरह रखना चाहिए जिससे इन यंत्रों को यह गलतफहमी हो कि इस ज़मीन पर कोई भी चीज़ इतनी महत्वपूर्ण नहीं है कि जिससे वे लाभ उठा सकें। अध्यक्ष महोदय से मैं दरख्वास्त करता हूँ कि इस तरह का प्रबंध हमारे यहाँ किया जाए। नंबर तीन सामाजिक व्यवस्था का काम देखते थे।
उनकी बात के जवाब में अध्यक्ष कुछ बोलने जा ही रहे थे कि फ़ोन की घंटी बजी। अध्यक्ष ने चोंगा उठाया। चोंगा फ़ोन का रिसीवर जो होता है। एक मिनट बाद सभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा, भाइयों, अंतरिक्ष यान क्रमांक एक हमारी ज़मीन पर उतर चुका है। अर्थात उनको फ़ोन के द्वारा सूचना मिल चुकी थी कि अंतरिक्ष यान जम, ज़मीन पर उतर चुका है। वह दिन छोटू के लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण दिन था। पापा उसे कंट्रोल रूम ले गए थे। यहाँ से अंतरिक्ष यान क्रमांक एक साफ़ नज़र आ रहा था। कैसा अजीब लग रहा है यहाँ। इसके अंदर क्या होगा पापा? छोटू ने पूछा। अभी नहीं बताया जा सकता। दूर से ही उसका निरीक्षण जारी है। उस पर बराबर हमारा ध्यान है और उसके हर अंग पर हमारा नियंत्रण है। अर्थात ज़मीन पर उतरने के बाद जैसा कि उन्होंने कहा था कि उस यान पर उनका कंट्रोल आ जाएगा और अगर वो कुछ इस तरह की हरकत करता है तो उसे ख़राब करने की क्षमता रखते हैं। तो कह रहे हैं कि अब उस यंत्र के हर अंग पर हमारा नियंत्रण है। वक्त आने पर ही हम अगला कदम उठाएँगे। यह छोटू के पापा ने छोटू को बताया। उन्होंने छोटू को एक कंसोल दिखाया जिस पर कई बटन थे। यानी कि उन्होंने बताया कि इस कंसोल के माध्यम से वो उस अंतरिक्ष यान के प्रत्येक अंग पे नियंत्रण किए गए हैं और उन बटनों के माध्यम से वह उस अंतरिक्ष यान पे नियंत्रण रख सकते हैं। जब अंतरिक्ष यान से एक यांत्रिक हाथ बाहर निकला, हर पल उसकी लंबाई बढ़ती ही जा रही थी। वह शायद ज़मीन तक पहुंचकर मिट्टी उकेर लेना चाहता था। उकेरना मतलब निका खोद कर निकाल लेना। सब लोग स्क्रीन पर दिखाई दे रही अंतरिक्ष यान की इस हरकत को ध्यान से देख रहे थे, सिवाय एक के। उसका ध्यान कहीं और था। यानी कि सब लोग उस अंतरिक्ष यान की हरकत को देख रहे थे, लेकिन एक व्यक्ति नहीं देख रहा था। उसका ध्यान किसी और जगह पे था। वह था छोटू। छोटू का सारा ध्यान कंसोल पैनल पर था। कंसोल का एक बटन दबाने की अपनी इच्छा को वह रोक नहीं पाया। वह लाल लाल बटन उसे बरबस अपनी ओर खींच रहा था। यानी कि वो बहुत एक्साइटेड था उस लाल बटन को दबाने के लिए। और सहसा खतरे की घंटी बजी, सबकी निगाहें कंसोल की तरफ़ मुड़ी। पापा ने छोटू को अपनी तरफ़ खींचते हुए एक झापड़ रसीद किया और लाल बटन को पूर्व स्थिति में ला रखा। यानी कि छोटू वो लाल बटन दबा चुका था और जैसे ही खतरे की घंटी बजी तो पिताजी द्वारा उसे खींचकर उस स्थिति को, लाल बटन को ठीक किया गया। मगर उस तरफ़ अब अंतरिक्ष यान के उस यांत्रिक हाथ की हरकत सहसा रुक गई थी, यंत्र बेकार हो गया था। यानी कि उस लाल बटन की वजह को दबाने की वजह से जो यांत्रिक हाथ था, अंतरिक्ष यान का जो हाथ था, उसकी हरकत रुक गई थी। यानी कि वो लाल बटन उसके हाथ को कंट्रोल करने वाला था और उसकी वजह से वो काम करना बंद हो गया था और जो यंत्र था वो बेकार हो गया था। उधर पृथ्वी पर National Aeronautics and Space Administration NASA द्वारा प्रस्तुत वक्तव्य ने सबका ध्यान अपनी ओर आकर्षित कर लिया। मंगल की धरती पर उतरा हुआ अंतरिक्ष यान वाइकिंग अपना निर्धारित कार्य कर रहा है। हालाँकि किसी अज्ञात कारणवश अंतरिक्ष यान का यांत्रिक हाथ बेकार हो गया है। नासा के तकनीशियन तकनीशियन इस बारे में जाँच कर रहे हैं तथा इस यांत्रिक हाथ को दुरुस्त करने के प्रयास भी जारी हैं। ये वक्तव्य में उनके द्वारा कहा गया। इसके कुछ ही दिनों बाद पृथ्वी के सभी प्रमुख अखबारों ने छापा। नासा के तकनीशियनों ने रिमोट कंट्रोल के सहारे वाइकिंग को दुरुस्त करने में सफलता मिली है। यांत्रिक हाथ ने अब मंगल की मिट्टी के विभिन्न नमूने इकट्ठे करने का काम आरंभ कर दिया है। अर्थात उन लोगों ने तुरंत ही उसे सही कर दिया और जिसके माध्यम से जो यांत्रिक हाथ था उसने दोबारा से काम करना शुरू कर दिया और मंगल की मिट्टी के नमूने इकट्ठे करने शुरू कर दिए। लेकिन पृथ्वीवासियों को या नासा को इस बात का अनुमान नहीं था कि यह कार्य मंगल के सतह के नीचे रहने वाले उन वैज्ञानिकों द्वारा किया गया, जबकि उनको ऐसा लग रहा था कि नासा के तकनीशियनों ने इस कार्य को किया है और ऐसा ही अखबारों में छपा। पृथ्वी के वैज्ञानिक मंगल की इस मिट्टी का अध्ययन करने के लिए बड़े उत्सुक थे। उन्हें उम्मीद थी कि इस मिट्टी के अध्ययन से इस बात का पता लगाया जा सके कि क्या मंगल ग्रह पर भी पृथ्वी की ही तरह जीव सृष्टि का अस्तित्व है। यह प्रश्न आज भी एक रहस्य ही है, अर्थात आज भी इस प्रश्न का उत्तर नहीं मिल पाया है। तो ये रेखा देशपांडे द्वारा लिखा गया था, आ, मराठी भाषा से उन्होंने इसका अनुवाद किया है। आशा है आपको पाठ समझ में आया होगा। मेरे साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद।